Hello and welcome to the studio members. आज हमने एक्सिस बैंक को ट्रेड किया था एंड अगेन आज के दिन हमने इसमें change of character CHoCH जो एक मेथड हमने आपको बताया है ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए, ये हमारा कॉन्टिन्यूस थर्ड ट्रेड है जब हमने सेम मेथड के अकॉर्डिंग ट्रेड एग्जीक्यूट किया है। इसके पीछे का रीज़न, कैसे हमने मार्किंग्स के किस तरह से ट्रेड एग्जीक्यूट किया, इसको भी और अच्छी तरह से हम डिस्कस करेंगे। और मॉर्निंग में अपने प्राइवेट ग्रुप के अंदर हमने कोई भी स्टॉक नहीं दिया था बिकॉज वहाँ पर एक छोटा सा मैसेज कर दिया था अगर किसी भी स्टॉक में हमें कन्विक्शन दिखेगा तो ही हम शेयर करेंगे। तो मॉर्निंग में कोई भी स्टॉक हमने अपने प्राइवेट ग्रुप में शेयर नहीं किया और इस स्टॉक मतलब एक्सिस बैंक को भी आज हमने पर्सनली ही ट्रेड किया, कहीं पर भी शेयर नहीं किया था। सो ट्रेड बुक ओपन कर लेते हैं जल्दी से। यहाँ पर पासवर्ड्स वगैरह हैं। ओके, सो एंटर कर चुके हैं हम लोग यहाँ पर। पोजिशन बुक ओपन करेंगे। Position book, position book, okay नहीं हो रहा है, वापस करेंगे पोजिशन बुक, ठीक है। इसके अंदर आप देखिए ओवरऑल जो हमारा आज का प्रॉफिट है fourteen thousand three hundred and seventy eight rupees का प्रॉफिट है, जो कि डिसेंट सा प्रॉफिट है हमारा आज के दिन का। इसको एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं। काफ़ी स्मूथ मोमेंटम एक्सिस बैंक ने हमको दिखाई। हालांकि ओवरऑल अगर मार्केट को हम देखते हैं तो वो हमको कहीं ना कहीं एक साइड में मोमेंटम ही शो करी, शो की है। ज़्यादातर जितने भी स्टॉक हैं वो सभी स्टॉक्स ने हमें साइड में मोमेंटम शो किया। ऑर्डर बुक में चलेंगे। ऑर्डर बुक में देखिए पंद्रह सौ, पंद्रह सौ अस्सी क्वांटिटीज़ हमारे पास आई थी, फिफ्टीन हंड्रेड सेवेंटी एट या सेवेंटी नाइन क्वांटिटीज़ कुछ आ रही थी। इसको भी रिफ्रेश कर लेते हैं एक बार। सो राउंड फिगर में हमने इसमें पंद्रह सौ अस्सी सॉरी राउंड फिगर में हमने इसके अंदर फिफ्टीन थाउजेंड एटीन के फिफ्टीन हंड्रेड एटी क्वांटिटीज़ के साथ ऑर्डर अपना प्लेस किया था। सो आज का जो हमने इसके अंदर अपना प्रॉफिट बुक किया है, हालांकि प्रॉफिट हमें और भी ज़्यादा मतलब फिफ्टीन थाउजेंड के अराउंड का प्रॉफिट दिख रहा था, बट मालूम नहीं था जहाँ पर हमको हमारा टारगेट मिला था, क्योंकि स्ट्रेस नहीं किया था। एंड देखिए मार्केट क्लोज होते होते जो हमारा टारगेट था हमको एक्चुअली मिल चुका था। तो पंद्रह चौदह हज़ार कुछ रुपए का प्रॉफिट, चौदह हज़ार सात सौ रुपये का कुछ का प्रॉफिट है जो कि हमने बुक कर लिया था एक्सिस बैंक के अंदर। थैंक्स एंड स्टार्ट करते हैं। अब देखिए प्रीवियस डे हाई और प्रीवियस डे लो, इस कॉन्सेप्ट को बहुत से लोग जानते हैं, समझते भी हैं, बट यूज़ कैसे और कहाँ पर करना है इसमें बहुत सारी कन्फ्यूज़न रहती है। हालांकि प्राइस जब उस लेवल पर आ जाता है तो कॉन्फिडेंस की कमी होने की वजह से इस कॉन्सेप्ट का मालूम तो होता है कि हाँ प्रीवियस डे हाई और प्रीवियस डे लो को किस तरह से यूज़ करते हैं। किसी भी स्ट्रक्चर का अगर हमें यूज़ करना है तो अगर हम प्रीवियस डे हाई लो के पास में अगर उसका यूज़ करते हैं तो बहुत अच्छा रहता है, बहुत सही रहता है, बस मालूम है। लेकिन जब यूज़ करने की बारी आती है तो कॉन्फिडेंस इस कदर लूज़ हो जाता है वहाँ पर कि ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं कर पाते। मार्केट बंद होने के बाद पता चलता है ओके आज जो मोमेंटम हुआ है हमारा ये प्रीवियस डे लो के पास से प्राइस ने मोमेंटम दिखाया या फिर प्रीवियस डे हाई के पास से प्राइस ने मोमेंटम दिखाया। अब आप यहाँ पर जैसे देखोगे तो एक बेसिक सा कॉन्सेप्ट होता है गैप फिलिंग का। एक्सिस बैंक आज गैप फिल करने के लिए हमारी ट्यूसडे की जो कैंडल थी फोर्थ ऑफ अक्टूबर की कैंडल, यहाँ पर 325 की कैंडल के हाई तक प्राइस आया, क्योंकि इसने गैप अप ओपनिंग दे दी थी ना सिक्स ऑफ अक्टूबर को। तो प्राइस ने क्या किया कि ये वाला जो एक गैप था, ये इसका बचा हुआ गैप था। यहाँ पर आप कह सकते हो कि जितने भी ऑर्डर्स हमारे बाइंग साइड में पड़े हुए थे ये फिलअप नहीं हुए थे। अब आप बोल सकते हो कि जो प्राइस रेंज हमारी 746 एंड 743 पॉइंट कुछ रुपए का जो प्राइस है, यहाँ पर काफ़ी सारे पेंडिंग ऑर्डर्स पड़े हुए थे, जिसको कि मार्केट ने आज फिलअप किया। फिलअप करने के लिए प्राइस यहाँ पर आया और जैसे ही वो ऑर्डर्स फिलअप हुए, यहाँ से इसको एक मिल गया सपोर्ट। आप देख रहे होंगे कि वॉल्यूम्स यहाँ पर बहुत ज़्यादा इंक्रीज हुई, हालांकि ऑर्डर ज़्यादा था, इस वजह से कह सकते हैं कि गैप अप हो गया, प्राइस स्ट्रांग था वो गैप अप हो गया। अब इस बीच के जितने भी ऑर्डर्स थे इसने आज फिल, आप देख रहे हो इसका एक तरीका ये होता है जानने का कि जैसे जैसे मार्केट के ऑर्डर्स फिल होंगे आपको यहाँ पर वॉल्यूम्स कम होती नजर आएंगे। यहाँ पर देखिए वॉल्यूम ज़्यादा, हालांकि इस कैंडल ने हमारी उस रेंज के अंदर एंट्री ली थी। कौन सी रेंज? ये फिलिंग की जो एंट्री थी। जैसे जैसे प्राइस हमारा नीचे की दिशा में गिरा, इसके अंदर वॉल्यूम्स देखिए आपको कम होती हुई नजर आएंगी और प्राइस ने एक रेंज अपनी बना ली। अब अगर प्राइस को नीचे की दिशा तक जाना था तो इसे क्या करना था, ट्यूसडे की जो 325 की कैंडल थी फोर्थ ऑफ अक्टूबर की, इस रेंज के नीचे जाकर के इसको ट्रेड करना होता, तब तो ये वीक होता। बट प्राइस ने क्या किया है, हमारी 325 की रेंज के हाई से ही ये सपोर्ट लेने लगा और प्राइस जैसे ही मेरी इस वाली रेंज के अंदर आया, लाइंस में बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होइएगा, वीडियो अगर अच्छा लगता है बिकॉज बहुत मेहनत लगती है वीडियोस वगैरह बनाने में और इसको आप लोगों तक पहुंचाने में, तो अगर इस कुछ ना कुछ आपको अगर इससे सीखने को मिलता है या समझते हो आप इससे, तो इसको ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा, और जिसको भी लगता है आपको कि हमें शेयर कर देना चाहिए, उनको कुछ प्रॉफिट हो सकता है, प्रॉफिट इन द सेंस कि कुछ हेल्प मिल सकती है इन वीडियो से, तो आप वहाँ पर शेयर भी कर सकते हो। थैंक्स। आगे बढ़ते हैं। देखिए प्राइस में हमने बनाई है, इसमें बिल्कुल भी कंफ्यूज मत हो जाएगा, बिकॉज जब आप स्किप करके देखोगे वीडियो तो आपको समझ नहीं आएगा कि अभी तो दो लाइंस थी, <laughs> ये अचानक से चार लाइंस कहाँ से हो गई। तो ये जो दो लाइन हमने बनाई है ये मेरी ट्यूसडे की रेंजेस हैं। ट्यूसडे की रेंज में अगर प्राइस को आप नीचे निकालना है तो उससे क्या करना होगा, 741.35 के नीचे ट्रेड करना होगा। बट प्राइस ने क्या किया है, हमारी प्रीवियस डे हाई के पास से ही, या प्रीवियस टू प्रीवियस डे का जो हाई था उसके पास से प्राइस ने सपोर्ट फिलअप करना शुरू किया, सपोर्ट बिल्ड किया, और यहाँ से प्राइस में क्या हुआ है देखिए, चेंज ऑफ कैरेक्टर क्या होता है, लास्ट थ्री वीडियोस से कंटिन्यूस हम आपको बता रहे हैं, एंड आई थिंक कि अगर हम सही हैं तो ये मेरा शायद थर्ड वीडियो होगा सेम कॉन्सेप्ट के ऊपर, change of character C H O C H. इसके बारे में आप second third last third video जब आप देखोगे जा करके, या uh, शायद थर्ड वीडियो ही है, उसमें हमने आपको C H O C H thumbnail ही आपको समझ में आ जाएगा। होम पेज पर आप जाओगे तो C H O C H के नाम से आपको वीडियो मिल जाएगा, उसको ज़रूर से ज़रूर देख लेना, बहुत सारी हेल्प आपको उस, उसके अंदर से मिल जाएगी। तो देखिए जैसे ही प्राइस हमारा एक लो बना, एक ही हाई बना, अगेन प्राइस ने एक लो लगाया, अगेन एक हाई लगा दिया और फिर से एक लो लग गया यहाँ पर। अब जब प्राइस हमारा इस वाले सपोर्ट से अप साइड की तरफ गया। देखिए एंट्री हम क्यों नहीं, हम यहाँ पर हमने इसके अंदर की एंट्री क्यों नहीं ले ली, या फिर इस वाली रेंज के अंदर भी हम ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते थे। प्राइस जैसे मेरा अप साइड की तरफ गया, ये नीचे की तरफ गिरा, और अगेन जब प्राइस हमारा हमारी इस वाली रेंज के अंदर आया तो हम यहाँ से अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते थे। बट प्राइस ने क्या किया, एक सीधी कैंडल बना दी, एक इसने रेक्स फॉर्मेशन फॉर्म कर दी। और रेक्स के अकॉर्डिंग क्या होता है कि प्राइस का जो ट्रेंड होता है ये रिवर्स होने की कोशिश करता है कहीं ना कहीं। अब रेक्स फॉर्मेशन के बाद में देखिए प्राइस ने क्या किया, एक लो अगेन एक हाई। अब यहां से क्या हुआ कि रेजिस्टेंस के ब्रेकआउट होने शुरू हुए, मतलब कि प्राइस ने अपना कैरेक्टर चेंज किया एक तरह से, चेंज ऑफ कैरेक्टर। और एक इसके अंदर कॉन्सेप्ट होता है आपका स्मार्ट मनी कॉन्सेप्ट के अंदर break of structure. Break of structure और चेंज ऑफ कैरेक्टर ये कहीं ना कहीं सिमिलर ही होते हैं। एक रेजिस्टेंस ब्रेकआउट को दर्शाता है और एक सपोर्ट ब्रेकआउट को दर्शाता है। कोशिश करेंगे सैटरडे या फिर संडे के दिन अगर हमें समय मिला, बिकॉज तबीयत ठीक नहीं है और वीडियोज़ हालांकि ये ट्रेड हमने एग्जीक्यूट किया था, इस वजह से हम इसको एक्सप्लेन कर रहे हैं आप लोगों के साथ। सो, अगर कल तक हमारी तबीयत सही होती है, फिर संडे तक भी सही होती है, थोड़ा बहुत अगर हम बेटर फील करते हैं, तो आप लोगों के लिए कॉन्सेप्ट हम वीडियो अपलोड करके कोशिश करेंगे कि शेयर करें आप लोगों के साथ, बिकॉज बहुत हेल्प आपको उससे मिल सकती है। Change of character and break of structure. अब प्राइस ने देखिए जैसे ही यहाँ पर अपना स्ट्रक्चर ब्रेक किया अप साइड की तरफ, इसके अंदर एक मूव हम लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं। ये समझ में आया ना, change of character. High, again price ने यहाँ पर लो लगा और फिर से देखिए इसने एक हाई लगा दिया। समझ रहे हैं, ये एक तरह से ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर होता है। इसके थ्रू हमने आज के दिन अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया। प्राइस के अंदर जब इसने हमारा प्रीवियस डे इंपॉर्टेंट लेवल के पास से जब इसने मोमेंटम अप साइड की तरफ दिखाया, अब क्योंकि अप साइड की तरफ का मोमेंटम है तो इसलिए तुरंत हम एग्जिट कर नहीं लेंगे, सॉरी अपना ट्रेड तो एग्जीक्यूट करेंगे नहीं। जब हम देख रहे हैं कि लोअर टाइम फ्रेम के अंदर इसने अपने intraday के हाइज ब्रेक करने शुरू किए, लो हाई लो अगेन एक हाई, फिर से लो। यहाँ पर आप देख रहे हैं ये वाली जो कैंडल है हमारी, या ये वाला जो लो है मेरा, ये इंपॉर्टेंट लो बनेगा। अगर प्राइस ये सपोर्ट बना रहा है, इसको नीचे की तरफ गिरना है, तो आगे चल करके यही सपोर्ट आपका रेजिस्टेंस एरिया बनता है। आप देख रहे हो कि प्राइस ने कैसे यहाँ पर जाकर के होल्डिंग्स की है और फिर से आपने इस रेजिस्टेंस को ब्रेक किया अपसाइड की तरफ। अब ये वाला जो स्विंग है यहाँ पर आपको होल्डिंग्स नजर आ जाएंगी। देखिएगा अगर हम इसको मार्क करें, आ, ये वाला एरिया अगर इसको आप मार्क करोगे तो देखो किस तरह से प्राइस वहां पर ब्रेकआउट दिखा रहा है। और अगेन प्रीवियस डे यहां तक प्राइस पहुंचा और फिर से देखिए क्या हुआ है कि यहां पर प्राइस ने जब ये सिक्स ऑफ अक्टूबर को अप साइड की तरफ जा रहा था तो ये फर्स्ट रेजिस्टेंस हम बोल सकते हैं, क्योंकि 915 की जो कैंडल हमारी बन रही ना, सभी रेंजेस को डिलीट कर देते हैं because entry stop loss target वगैरह आपने देख ही लिए हैं।
अब 915 की रेंज को ब्रेकआउट कर देने के बाद में फिर से डाउन साइड की मूव और अगेन अप साइड की तरफ।
ये मेरा।
तो ये वाला जो स्ट्रक्चर हमारा बना, इसके थ्रू हमने आज के अपने टारगेट्स बुक किए। जैसे प्राइस हमारा इस वाले लेवल पर आया, हमने इसके अंदर अपने जितने भी टारगेट्स वगैरह थे सारे के सारे कहीं इस वाली रेंज पर अपने जितने भी प्रॉफिट्स थे वो सारे बुक कर लिए। एंड स्टॉप लॉस लगाने के लिए हमने कोशिश की कि ये वाली जो अपनी ब्लैक कैंडल है, हम इस ब्लैक वाली कैंडल के नीचे, क्योंकि ये ब्लैक कैंडल बाद में बनी थी और एंट्री हमारी लगभग लगभग कहीं ना कहीं इस वाली, ये जो ब्लैक कैंडल है इसकी ये वाली कैंडल शायद बन रही थी जब हमने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया था, बिकॉज ये एक रेंज बन रही थी हमारी, हमें इसके अंदर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करना था, क्योंकि ये जो रेंजेस बनी थी ये इंपॉर्टेंट रेंजेस थी और जो हमारी एंट्री हुई थी इन रेंजेस के बीच में बिल्कुल एंट्री हुई थी। स्टॉप लॉस लगाने के लिए हमने कोशिश की कि हम ये वाली जो ग्रीन कैंडल है इस ग्रीन वाली कैंडल के नीचे और इस ब्लैक वाली कैंडल के भी नीचे अपना स्टॉप लॉस लगाएं। एक रुपये नब्बे पैसे के आसपास का हमारा स्टॉप लॉस आया था एंड यहाँ पर हमने अपना स्टॉप लॉस पुट किया। एंट्री हमने आपको बताई इस रेंजेस पर हमारी एंट्री थी एंड टारगेट्स जो हमने इसके अंदर अपने निकाले थे वो इस वाले पॉइंट पर हमने अपने टारगेट्स बुक कर लिए थे। तो ओवरऑल हमारा ये आज का ट्रेड था। आई होप कि समझ में आया होगा। देखिए माइन्यूट प्राइस एनालिसिस है, कोई बहुत बड़ा लॉजिक इसके अंदर हम लोग नहीं लगाते, एक सिंपल सा स्ट्रक्चर होता है। अब जैसे डे टाइम फ्रेम पर हम आपको दिखाएं तो डे टाइम फ्रेम पर आपको यहाँ पर दिखेगा कि प्राइसेस के कुछ मोमेंटम्स हैं कि जैसे हाइज लोज हाइज लोज। अब इन सभी रेंजेस को चलिए हम लोग डिलीट कर देते हैं, है ना। आप एक बेसिक सी चीज़ देखो, वॉल्यूम्स को भी ऑफ कर देते हैं, एक हाई लगा एक लो लगा, अगेन एक हाई एक ये लो, फिर से हाई फिर से एक लो, हाई लो हाई और फिर से यहाँ पर देखिए लो लगा। समझ पा रहे हैं? अब ये एक लो लगा, प्राइस अगर इस वाली रेंज के नीचे निकला था तो ये निकल जाता ना, ये वापस से ऊपर क्या करने चला गया। अब अगर ये अप साइड की तरफ गया है तो कहीं ना कहीं इसके रेजिस्टेंस जोन ये वाले हैं। अब अगर प्राइस इस वाले लेवल से अप साइड की तरफ रिजेक्ट हुआ है तो इसके जो नेक्स्ट टारगेट्स बनते हैं वो ये वाले टारगेट पॉइंट्स होंगे। ये रेजिस्टेंस एरिया, इसको प्राइस ने ब्रेकआउट किया, अब नेक्स्ट रेजिस्टेंस एरिया जो बन रहा है वो ये वाला बन रहा है। मतलब कि डे टाइम फ्रेम पर कहीं ना कहीं आपको ये स्ट्रांगनेस दिखा रहा है। फिर से देखिए, एक ये लो पॉइंट, प्राइस को अगर नीचे की तरफ जाना है तो इस ब्लैक वाली कैंडल का लो ब्रेक कर दे, क्योंकि देखिए इस ब्लैक वाली कैंडल ने एक मदर कैंडल फॉर्म कर दी, उस मदर कैंडल ने अप साइड की तरफ के मोमेंटम्स दिखा दिए हम लोगों को। अगर हमें मौका मिला तो एक्सिस बैंक को हम फिर से ट्रेड करेंगे एंड यहाँ से एक अच्छा सा ट्रेड एग्जीक्यूट करके हम आपको दिखाएंगे। अगर मार्केट ने सपोर्ट किया और प्राइस हमको 758.60 के ऊपर सस्टेन होता हुआ नजर आया। इस मार्किंग को आप अपने पास सेव करके रखो। अगर आपको ये स्टॉक आपके लेवल्स पर मिल रहा है और आपके अकॉर्डिंग ये स्टॉक सही परफॉर्मेंस करता है तो आप इसके अंदर ज़रूर से ज़रूर ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हो, एक एंट्री बना सकते हो और इसमें से काफ़ी पैसा आप बना सकते हो। एंड आई होप कि वीडियो आपको ज़रूर से ज़रूर समझ में आया होगा। अब हम लोग मिलेंगे अपने नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में, तब तक के लिए thanks and we will meet again.